आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। पंचायत निर्वाचन के तहत नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत करने के अंतिम दिन कल एक लाख चौरानवे हजार दो सौ उनसठ नाम निर्देशन पत्र जमा हुए। नगरीय निकायों के निर्वाचन के दौरान पेड न्यूज पर नियंत्रण के लिए सभी जिलों और राज्य स्तर पर media certification and monitoring committee MCMC का गठन किया जाएगा। और विशेष विमान से पन्ना लाए गए पच्चीस तीर्थयात्रियों के शव आज किया जाएगा अंतिम संस्कार। अब समाचार विस्तार से। त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन के तहत नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत करने के कल अंतिम दिन छह जून को शाम छह बजे तक प्राप्त जानकारी के अनुसार एक लाख चौरानवे हजार दो सौ उनसठ नाम निर्देशन पत्र प्राप्त हुए हैं। नाम निर्देशन पत्र प्राप्त करने की प्रक्रिया तीस मई से शुरू हुई है। सचिव राज्य निर्वाचन आयोग राकेश सिंह ने जानकारी दी है कि जिला पंचायत सदस्य के लिए कुल चार हजार सात सौ अट्ठारह अभ्यर्थियों में से दो हजार एक सौ बयासी पुरुष और दो हजार पांच सौ पैंतीस महिला और एक अन्य अभ्यर्थी है। जनपद पंचायत सदस्य के लिए कुल सोलह हजार आठ सौ तिरानवे अभ्यर्थियों में से सात हजार सात सौ तीन पुरुष और नौ हजार एक सौ नब्बे महिला अभ्यर्थी हैं। सरपंच के लिए और उनचास अन्य अभ्यर्थी हैं। पंच पद के लिए कुल इक्यानवे हजार तीन सौ छब्बीस, कुल इक्यासी हजार तीन सौ बाईस अभ्यर्थियों में से उनतालीस हजार एक सौ बत्तीस पुरुष और बयालीस हजार एक सौ इकतालीस महिला अभ्यर्थियों में से छियालीस हजार नौ सौ उनासी पुरुष, चवालीस हजार दो सौ ग्यारह महिला और एक सौ छत्तीस अन्य अभ्यर्थियों के नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत किए गए हैं। उल्लेखनीय है कि त्रिस्तरीय पंचायत निर्वाचन के लिए नाम निर्देशन पत्रों की संवीक्षा आज 7 जून को होगी। अभ्यर्थियों से नाम वापस लेने की आखिरी तारीख दस जून है। इसी दिन निर्वाचन प्रतीकों का आवंटन भी होगा। नगरीय निकायों के निर्वाचन के दौरान पेड न्यूज पर नियंत्रण के लिए सभी जिलों और राज्य स्तर पर media certification and monitoring committee MCMC का गठन किया जाएगा। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा इस संबंध में जरूरी निर्देश कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी को जारी कर दिए गए हैं। महापौर और पार्षद पद के अभ्यर्थियों के लिए निर्वाचन व्यय सीमा निर्धारित की गई है। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राकेश सिंह ने जानकारी दी है कि जिला निर्वाचन अधिकारी जिलों में पेड न्यूज से संबंधित प्रतिदिन आने वाले प्रकरणों और उन पर एमसीएमसी द्वारा लिए गए निर्णय की जानकारी निर्धारित प्रारूप में नियमित रूप से राज्य निर्वाचन आयोग को भेजेंगे।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने राष्ट्रीय परिसंपत्ति पुनर्निर्माण कंपनी एनएआरसीएल के गठन में हुई प्रगति की समीक्षा की। ये कंपनी विशेष रूप से उन बैंकों के कर्जों की वसूली के लिए बनाई जा रही है जिनका पांच सौ करोड़ रुपये से अधिक के कर्ज का भुगतान नहीं हुआ है। कल समीक्षा बैठक के दौरान वित्त मंत्री को कंपनी के गठन में हुई प्रगति की जानकारी दी गई। सरकार ने देश को विकास की नई ऊंचाइयों तक ले जाने के उद्देश्य से पिछले आठ वर्ष में बुनियादी ढांचा क्षेत्र में अभूतपूर्व निवेश किया है। वर्ष दो हजार चौदह में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने सत्ता में आते ही बुनियादी ढांचा मजबूत करने पर बल दिया। मोदी सरकार ने पूर्वोत्तर राज्यों और जम्मू कश्मीर और लद्दाख के दूर दराज के क्षेत्रों पर विशेष ध्यान दिया ताकि विकास के लाभ देश के हर कोने तक पहुंचे। इन क्षेत्रों में सड़क, रेल और पुलों का व्यापक नेटवर्क तैयार किया जा रहा है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने राज्य सरकारों और उद्योग क्षेत्र से केंद्र सरकार के साथ मिलकर काम करने का आग्रह किया ताकि अगले पच्चीस वर्षों में तीन खरब डॉलर की भारतीय अर्थव्यवस्था को तीस खरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाया जा सके। श्री गोयल ने कल कोच्चि में राष्ट्रीय औद्योगिक गलियारा विकास निगम के निवेशक गोलमेज सम्मेलन में मुख्य भाषण देते हुए कहा कि देश की अर्थव्यवस्था को देश के प्रत्येक नागरिक की देखभाल और समृद्धि प्रदान करने के लिए पर्याप्त मजबूत होना चाहिए।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR न्यूज़ भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। उत्तरकाशी में हुए बस हादसे के बाद 25 तीर्थयात्रियों के शव वायुसेना के विशेष विमान से खजुराहो एयरपोर्ट लाए गए। यहां से 24 शवों को एम्बुलेंस के माध्यम से पन्ना ले जाया गया, जबकि एक शव छतरपुर जिले के बिजावर भेजा गया। आज शवों का अंतिम संस्कार किया जाएगा। दूसरी ओर उत्तराखंड सरकार ने यमुनोत्री राष्ट्रीय राजमार्ग पर कल हुई सड़क दुर्घटना की मजिस्ट्रेट से जांच कराने के आदेश दिए हैं। इस दुर्घटना में छब्बीस लोगों की मृत्यु हो गई थी और चार घायल हो गए थे। घायलों का देहरादून के अस्पताल में इलाज किया जा रहा है। राज्यपाल मंगुभाई पटेल ने कहा है कि लंबित दया याचिकाओं का निराकरण फास्ट ट्रैक में किया जाना चाहिए। राज्यपाल श्री पटेल लंबित दया याचिकाओं के संबंध में गृह, विधि विधायी कार्य और जेल विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ राजभवन में चर्चा कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कारावास की अवधि चौदह वर्ष की पूर्णता पर राहत प्रावधानों का गतिशीलता और संवेदनशीलता के साथ क्रियान्वयन किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि व्यवस्था का स्वरूप ऐसा होना चाहिए जिसमें राहत के लिए सुपात्र व्यक्ति को एक दिन भी अतिरिक्त कारावास में नहीं रहना पड़े।
रेलवे ने आईआरसीटीसी की वेबसाइट और ऐप के जरिए टिकटों की ऑनलाइन बुकिंग की सीमा बढ़ा दी है। रेल मंत्रालय ने कहा है कि उसने एक यूजर आईडी से एक महीने में अधिकतम छह टिकट बुक करने की सीमा बढ़ाकर बारह करने का फैसला किया है, जो आधार से लिंक नहीं है। मंत्रालय ने आधार से जुड़ी यूजर आईडी से एक महीने में अधिकतम बारह टिकट बुक करने की सीमा भी बढ़ाकर चौबीस कर दी है। बैडमिंटन में भारतीय युवा खिलाड़ी मालविका बंसोड़ इटली अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में उपविजेता रही हैं। मालविका महिला एकल फाइनल में ताइवान की वेन ची हू से हारकर स्वर्ण पदक से चूक गई। विश्व के अड़तालीसवें नंबर के ताइवानी खिलाड़ी की वेन ने बंसोड़ को इक्कीस ग्यारह, इक्कीस नौ से हराकर सीधे सेटों में जीत हासिल की। पिछले शनिवार को एक के बाद एक क्वार्टर फाइनल और सेमीफाइनल में जीत हासिल करने वाली बीस वर्षीय भारतीय खिलाड़ी मालविका बंसोड़ ने अपना दूसरा बीडब्ल्यूएफ अंतर्राष्ट्रीय रजत पदक जीता। क्वार्टर फाइनल में बंसोड़ ने सिंगापुर की इंसरा खान को हराकर जीत दर्ज की थी। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा त्रिस्तरीय पंचायत और नगरीय निकाय आम निर्वाचन की तैयारियों को लेकर जिला स्तरीय अधिकारियों को कल यानी आठ जून को शाम चार से छह बजे तक वर्चुअल माध्यम से प्रशिक्षण दिया जाएगा। अधिकारियों को पीठासीन अधिकारी और अन्य मतदान अधिकारियों की भूमिका और कर्तव्य और मतपेटी से निर्वाचन की प्रक्रिया और मतदान दिवस की व्यवस्था के संबंध में प्रशिक्षण दिया जाएगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। माध्यमिक शिक्षा मंडल से संबद्ध विद्यालयों की कक्षा दसवीं और बारहवीं की पूरक परीक्षा की समय सारणी में आंशिक संशोधन किया गया है। कक्षा बारहवीं के सभी विषयों की पूरक परीक्षाएँ बीस जून और दसवीं की इक्कीस जून से शुरू होकर एक जुलाई तक चलेगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विदिशा जिले के कुरवाई में बेतवा नदी में डूबने से तीन नागरिकों के निधन पर दुख व्यक्त किया है। अमरनाथ तीर्थ यात्रियों की सहायता के लिए जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर बचाव दल तैनात किया जाएगा। बैतूल में त्रिस्तरीय पंचायतों के लिए जहाँ निर्वाचन संपन्न होना है, संबंधित पंचायतों और निर्वाचन क्षेत्रों में निवास करने वाले शासकीय कर्मियों को मतदान के दिन एक दिन का सार्वजनिक अवकाश मिलेगा। शहडोल जिले में गेंदा, स्ट्रॉबेरी, गुलाब, किनोवा, टमाटर और लेमन ग्रास की खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। अशोकनगर जिले में मतदाता जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। देवास में कलेक्टर ने बाढ़ नियंत्रण के लिए कंट्रोल रूम का गठन किया है। खंडवा में शासकीय नंदकुमार सिंह चौहान सह जिला चिकित्सालय खंडवा में शिशु विभाग की ओपीडी में पूरक पोषण आहार दिवस मनाया गया। पन्ना में कल एक सड़क हादसे में छह लोगों की मृत्यु हो गई। मृतक उत्तर प्रदेश के बांदा के बताए जा रहे हैं। दतिया जिले में मतदाताओं को उनके अधिकारों की जानकारी दी जा रही है और भारत की शीर्ष बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु और लक्ष्य सेन आज से जकार्ता के इस्तोरा स्टेडियम में होने वाली इंडोनेशिया मास्टर्स में वरीयता प्राप्त खिलाड़ियों में शामिल हैं।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। पंचायत निर्वाचन के तहत नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत करने के अंतिम दिन कल एक लाख चौरानवे हजार दो सौ उनसठ नाम निर्देशन पत्र जमा हुए। नगरीय निकायों के निर्वाचन के दौरान पेड न्यूज पर नियंत्रण के लिए सभी जिलों और राज्य स्तर पर media certification and monitoring committee MCMC का गठन किया जाएगा। और विशेष विमान से पन्ना लाए गए पच्चीस तीर्थ यात्रियों के शव आज किया जाएगा अंतिम संस्कार। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए। नमस्कार।